Harshverdhan त्रिपाठी, आपका भी विश्लेषण थोड़ा, उसके बाद bjp वर्सेस congress. मध्य प्रदेश पर आइए, Shivraj सिंह को आखिरकार बुधनी से टिकट मिला चौथी लिस्ट में, Harshverdhan त्रिपाठी। और हाल के तीन चार दिन के उनके बयान देखिए, पब्लिक मीटिंग्स में इमोशनल होके कह रहे थे, गया तो बहुत याद आऊंगा, चुनाव लड़ूं या ना <laughs> लड़ूं। लगता है आपको कि वो इमोशनल कार्ड उनका चल गया या फिर उनको टिकट मिलना ही था?
देखिए, मुझे लगता है कि Shivraj सिंह चौहान जिस तरह से मध्य प्रदेश में राजनीति करते रहे हैं और एक अलग किस्म के नेता हैं, और मैं निजी तौर पर ये मानता हूं कि भारतीय राजनीति में Shivraj सिंह चौहान जैसे नेताओं को होना चाहिए, ज्यादा होना चाहिए। बहुत अच्छे से उन्होंने सरकार चलाई, बड़ी बढ़िया जो एग्रीकल्चर ग्रोथ रही वो देश में कमाल की रही। लेकिन एक समय जाकर किसी भी पार्टी को अपने नेतृत्व को कुछ बदलाव करना है क्या, ये सोचना चाहिए। अगर राजनीतिक दल है तो 10 साल, 15 साल, 20 साल कोई व्यक्ति अगर राजनीति में है, मुख्यमंत्री की कुर्सी पर है, तो आपको तय करना होता है। मुझे लगता है कि Shivraj सिंह चौहान जी के लिए भी वो समय आ गया है। और वो समय जब 2018 का चुनाव वो बहुत हल्के अंतर से हारे थे। मैं आपको 2017 का गुजरात याद दिलाता हूं, और सुबह सुबह ही मैंने ही पहले कभी लिखा रहा होगा, वो सामने आ गया। तो उस वक्त आनंदीबेन पटेल जी ने एक चिट्ठी लिखी थी गुजराती में, और उन्होंने कहा कि अब मैं नई चुनाव लड़ना चाहता हूं, चाहती हूं, नए लोगों को टिकट दिया जाए। मेरा यह मानना है कि Shivraj सिंह चौहान को सम्मानजनक तरीके से मध्य प्रदेश की राजनीति से अब एलिवेट करने की जरूरत है। मेरा ये मानना है। भारतीय जनता पार्टी क्या सोच रही वो तय करेंगे। दूसरी जो महत्वपूर्ण बात है कि जब bjp ने इतने बड़े बड़े दिग्गज उतार दिए, तो अब ये वाली गेसिंग तो तय हो गई ना, अब कोई ये पक्का थोड़ी नहीं कह सकता है कि कौन मुख्यमंत्री बनेगा।
हाँ।
लेकिन उसके पीछे बड़ी साफ सी वजह है। मध्य प्रदेश एक ऐसा राज्य है जो भारतीय जनता पार्टी के लिए गुजरात से ज्यादा मजबूत गढ़ है। वो गुजरात से कम मजबूत गढ़ नहीं है, संगठन के तौर पर, विचार के तौर पर, और वहां congress भी उसी तरह से मजबूत है। ये अलग बात है कि दिग्विजय सिंह ने इतना बढ़िया शासन किया था कि 20 साल के लिए एकदम गायब करा दिया, और उसके बाद डेढ़ साल बीच में जो कमलनाथ जी आए वो और थोड़ा सा लोगों को याद आ गया कि कैसे congress की सरकार चलती है। अब क्या उससे निकलकर congress कोई प्रोग्राम, कोई एजेंडा दे पाएगी? तो ये एक बड़ी चीज है। फिलहाल रणनीति के तौर पर, स्ट्रेटेजी जनता के बीच में बताने के तौर पर भारतीय जनता पार्टी को एज दिख रहा है। और जो congress पार्टी जब कर्नाटक के बाद प्रियंका जी गई थी, पांच गारंटी, वो सब बड़ा बढ़िया मोमेंटम बना था, फिर पता नहीं कहां से एक वो फर्जी वाली झूठी चिट्ठी आ गई जिसमें वो कमीशन वाली मध्य प्रदेश हाईकोर्ट के उच्च न्यायालय वाली, वहीं से जो मोमेंटम डाउन हुआ congress का, तो अभी तक वो उठता नहीं दिख रहा है। अब वो कैसे उसको कवर करेंगे ये देखने वाली बात है।
Okay, all right.